गुड मॉर्निंग एवरीवन तो आज हमारा ये इंडियन ज्योग्राफी का अंतिम टॉपिक है। इसके बाद में कुछ जो आपके टॉपिक हैं वो फिजिकल जियोग्राफी के बचे हुए हैं, उनको बस फिनिश करके फिर हम हिस्ट्री की ओर मूव करेंगे। ठीक है तो परिवहन आज हमको पढ़ना है भैया, ट्रेवलिंग वोवलिंग कैसे करते हो, काहे करते हो, तो उसके बारे में थोड़ा सा जान लो। तो भैया सड़क परिवहन करते हो हैं, रोड रोड चले जाते हो घूमने कभी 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 जल परिवहन भी कर लिया करो, रेल परिवहन तो खैर करते ही होगे, वायु परिवहन की का भी मौका मिला होगा तो कर ही लेते होगे, तो उसके बारे में थोड़ा बहुत जान लो, ठीक ना। तो आज हम इसमें तीन का डिस्कस करेंगे अच्छे से वायु परिवहन के बारे में, खास क्वेश्चन आते नहीं तो उसके बारे में डिस्कस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है भी नहीं, ठीक है। कुछ अगर इम्पोर्टेंट नया आएगा करंट अफेयर्स बेसिस में तो हम उसको बता देंगे। इसके अलावा अगर सड़क परिवहन की बात की जाए तो सड़क परिवहन में अगर महत्वपूर्ण परियोजनाओं की बात करोगे तो हमारी जो है बी आर ओ बनाई गई, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन 1960 में। इसके अलावा national highway authority of India बनाया गया, N H A I, national highway authority of India 1988 में। इसके अलावा national highway of authority of India ने एक प्रोग्राम चलाया, नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोग्राम 1999 में, यानी अपने 11 साल जब उसके पूरे हो गए 88 के बाद, तो निन्यानवे में उसने एक प्रोग्राम चलाया, नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोग्राम। उसमें जो है उसको उसने 7 चरणों में चलाया, ठीक है। तो भारत में कुल सड़कों की लंबाई अगर आप देखेंगे तो तिरपन लाख सत्रह हज़ार एक सौ सोलह किलोमीटर जो है कुल सड़कों की लंबाई यहाँ पर है, ठीक है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क तंत्र है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क तंत्र है ये। अगर बात करें तो यात्री यातायात का लगभग 80% जो है सड़क परिवहन से हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। यानी यात्री ट्रैवलिंग सबसे ज़्यादा किससे कर रहे हैं, 80% सड़कों से कर रहे हैं, ठीक है। अगर माल ढुलाई की बात करो तो 65% जो है सड़कों से हो रहा है, ठीक है। सड़क परिवहन के विकास की अगर बात की जाए तो इसका सबसे पहला कार्य जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था, एक नागपुर योजना बनाई गई थी। देश हमारा आज़ाद हुआ तो कहीं भैया कुछ सड़कों वड़कों का विकास कर लिया जाए तो उसके लिए एक नागपुर योजना बनाई गई थी, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या किए, फिर नेशनल कितने प्रकार से हम लोग डेवलप किए, जैसे केंद्र सरकार के तहत हमने क्या बनाया, नेशनल हाईवेज, राष्ट्रीय राजमार्ग बनाया। उसके अलावा राज महामार्ग, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉर्मल हाईवेज जो हमारे होते हैं उनके बारे में, ठीक है, स्टेट हाईवे। इसके अलावा जिला सड़क हमने बनाई, जिला पंचायत या नगर निगम वालों ने जो है सड़कें बनवाई, वो जिला पंचायत में आ गई, स्थानीय संसद वगैरह ने जो बनवाई, ठीक है। इसके अलावा ग्रामीण सड़क आ गई, ग्राम पंचायत और मुखिया आदि ने इनको बनवाया, ठीक है। उसके बाद अभी जो है ग्रामीण सड़क के बारे में जो है ये हमारा प्रधान मनरेगा और प्रधानमंत्री सड़क योजना, नई नई चीज़ें आ गई, ठीक है। प्रधान बनवाता है या मनरेगा में बनी। इसके अलावा प्रधानमंत्री सड़क योजना जो है चालू की गई। प्रधानमंत्री सड़क योजना की अगर बात करोगे तो इसने जो है 500 से अधिक बारहमासी सड़कों से योजना जो है प्रारंभ की है। बहुत बड़ी बड़ी सड़कों की योजना प्रारंभ की है, जिसमें जो है काफ़ी क्षेत्रों के यानी ग्रामीण क्षेत्रों को शहरों से कनेक्टिविटी जो मतलब बारह महीने तक जुड़ी रहे, इसके लिए जो है प्रधानमंत्री सड़क योजना जो है चलाई गई है। ठीक है, ग्रामीण इलाके शहरों से जुड़े रहें, मुख्य सड़क से जुड़े रहें। ठीक है, इसके अलावा पर्वत क्षेत्रों में भी ढाई सौ ऐसी परियोजनाएँ चलाई गई हैं, जिससे जो है ग्रामीण सड़क योजना के तहत, ठीक है, जिससे कनेक्टिविटी पहाड़ी एरिया की बनी रहे शहरों से। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करें तो 1961 में 20 वर्षीय योजना का प्रारंभ किया गया था, जिसका संबंध सड़क परिवहन से है। ठीक है 1961 में एक 20 वर्षीय योजना का प्रारंभ किया गया था, जिसका संबंध किससे है? सड़क परिवहन से है। फिर 1988 में अगर हम बात करें तो N H A I national highway authority of India जो है बनाया गया। तो उसके बाद 1999 में एन एच डी पी, सात चरण जो है इसके हैं एन एच डी पी के, national highway development of pro development programme के। ठीक है, national highway authority of India ने क्या चलाया? N H D P nineteen ninety nine में। ठीक है, तो सात प्रोग्राम कौन कौन से हैं ज़रा देख लें। पहला आपका है स्वर्णिम स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, दूसरा है उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम गलियारा, तीसरा हमारा है ग्यारह सौ सत्तावन किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग को सिक्स लेन करना। ठीक है, चौथा हमने क्या रखा था टारगेट कि बीस हज़ार किलोमीटर का चार लेन यानी फोर लेन बनाना। ठीक है, पैंसठ सौ किलोमीटर लंबाई को सिक्स लेन बनाना, एक हज़ार किलोमीटर लंबाई के एक्सप्रेस वे बनाना और पुल, सुरंग, फ्लाईओवर, एलिवेटेड रोड के बाईपास के माध्यम से क्रॉसिंग रहित सड़क बनाएंगे। इतनी चीज़ें हमने सोची थी। ठीक है, देखिए ज़रा हमने क्या क्या बनाया फिर। तो हमने अट्ठावन सौ छियालीस किलोमीटर की स्वर्णिम चतुर्भुज योजना का टारगेट रखा था, उसको हमने बनाया। ठीक है, उसमें क्या क्या टारगेट था? दिल्ली से लेके हमें पहले एक रेल मार्ग ले जाना है बम्बई, बम्बई से हमें ले जाना है चेन्नई, और चेन्नई से कलकत्ता, और कलकत्ता से दिल्ली। ये हमने क्या बनाया? स्वर्णिम चतुर्भुज, इसलिए इसको क्या कहा गया? स्वर्णिम चतुर्भुज। हमने क्या बनाया है? चतुर्भुज बनाया है। ठीक है, टॉप पे हमने रखा दिल्ली, नीचे हमारा डी है, ये सी आ गया, ठीक ना, तो बी आएगा। ठीक है, तो बी सी और डी सी, समझे, यानी बी सी सी डी आपको याद रखना है इसे, अगर आप याद करेंगे तो याद हो जाएगा आराम से। ठीक है, ये हमारा क्या है? डी बी सी सी और डी। ठीक है, ये हमारा था बॉम्बे, चेन्नई, कलकत्ता, दिल्ली। ओके, तो ये हमारा जो है क्या है, अड़तालीस सौ छियालीस किलोमीटर की ये परियोजना बनाई गई हमने। चौदह सौ उन्नीस किलोमीटर का हमारा ये हमने इसका नेशनल हाईवे एट कहा। ठीक है, ये हमारा नेशनल हाईवे फाइव, ऐसे हमने जो है बहुत सारे नेशनल हाईवे जिसमें बना लिए। तो हमारा चौदह सौ उन्नीस किलोमीटर का दिल्ली से बम्बई का रास्ता हो गया, बारह सौ नब्बे किलोमीटर बम्बई टू चेन्नई, सोलह सौ चौरासी किलोमीटर चेन्नई टू कलकत्ता और चौदह सौ तिरपन किलोमीटर दिल्ली से कलकत्ता का हमारा यह रास्ता बन गया। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक जाती है बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा। अगर आपको इस किलोमीटर से याद करने हैं तो आप थोड़ा सा इसको नोट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम गलियारा के बारे में, तो बबुआ उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम गलियारा हमारा जो है दो हमारे बहुत बड़े नेशनल हाईवे हैं। भारत का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे जो है हमारा एन एच फोर्टी फोर हमारा, ये श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी तक जाता है, ये एक हो गया। दूसरा हमारा दूसरा जो भारत का सेकंड सबसे बड़ा नेशनल हाईवे है वो हमारा पोरबंदर से कहाँ जाता है, सिलचर तक जाता है, ठीक है, असम में, तो गुजरात से असम जाता है, ठीक है। तो ये हमारा कितना है, पैंतीस सौ सात किलोमीटर है, तो लगभग बहत्तर सौ किलोमीटर के आसपास, बहत्तर सौ पचास बावन किलोमीटर के आसपास हमारा ये क्या है, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम गलियारा हमारा हो जाएगा। श्रीनगर से कहाँ तक, कन्याकुमारी तक, ठीक है, पोरबंदर से कहाँ तक, सिलचर असम तक, ठीक है। और ये दोनों राष्ट्रीय राजमार्ग मिलते कहाँ पर जाकर हैं, ये हमारे मिलते हैं उत्तर प्रदेश के झांसी नामक स्थान पर जो है ये मिलते जाकर के हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम गलियारा। ये हमारा दूसरी योजना थी, किसके तहत, नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो तीसरी हमने क्या परियोजना बनाई थी, तीसरा हमने कहा कि ग्यारह सौ सत्तावन किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्गों को हमें सिक्स लेन करना था, ठीक है, कितने को, लगभग साढ़े ग्यारह सौ को, बीस हज़ार को हमें फोर लेन करना था, पैंसठ सौ को हमें सिक्स लेन में बदलना था, ठीक है, पैंसठ सौ किलोमीटर की लंबाई को हमें सिक्स लेन में बदलना था, और एक हज़ार किलोमीटर एक्सप्रेसवे बनाने थे, पुल सुरंग फ्लाईओवर एलिवेटेड रोड के बाईपास के तहत क्रॉसिंग रहित सड़कें हमने बनानी थी, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें बी आर ओ के बारे में, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, जिसका स्थापना हमने कब किया था, 1960 में, 1960 में किया था। एक्चुअली बी आर ओ है क्या, जैसे मान लीजिए नॉर्मल जो हमारी ये सड़क अथॉरिटीज़ वाले होते हैं, सड़क बनाने वाले होते हैं, नॉर्मल जगह पर, समतल भूमि पर, अच्छी अच्छी जगहों पर जो है सड़कें बनाते हैं, लेकिन जहाँ इनके बस का नहीं होता सड़क बनाना, ठीक है, तो वहाँ पर क्या करते हैं, ये बी आर ओ को बुलाते हैं, सीमा सड़क संगठन को, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। तो ये बहुत हिम्मत वाले होते हैं, तो जहाँ कहीं पर बॉर्डर की फेंसिंग करना है, पहाड़ों पर रोड्स बनानी है, ठीक है, ऐसी ऐसी जगह पर जहाँ जो है आदमी को पहुँचना मुश्किल होता है, वहाँ वहाँ जो है पहाड़ों को काट काट कर भी रास्ता बनाते हैं, तो इसके लिए जो है बी आर ओ को बुलाया जाता है, ठीक है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को बुलाया जाता है। 1960 में ये जो है इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। इसने अभी तक कौन कौन से ऑपरेशन सफलतापूर्वक किए हैं, ऑपरेशन हरिके इसने चलाया था। गढ़चिरौली महाराष्ट्र के क्षेत्र में जो है सड़क निर्माण करना था, बड़ी समस्या वाली स्थिति थी वहाँ पर गढ़चिरौली में, तो वहाँ पर इन्होंने सड़क निर्माण किया ऑपरेशन हरिके नाम से, ठीक है। ऑपरेशन बीकन इन्होंने चलाया और पूर्वोत्तर भारत में सड़क निर्माण किया, जो हमारा पूर्वी भारत है पूरा पहाड़ी एरिया है, ठीक है, पूरा पहाड़ी एरिया है और बॉर्डर वाले डिस्प्यूट भी होने के चांसेस रहते हैं, तो वहाँ इन्होंने क्या किया, पूर्वोत्तर भारत में पूरा सड़क निर्माण करवाया। उसके अलावा ऑपरेशन दंतक भूटान सिक्किम के दुर्गम पर्वतीय क्षेत्रों में इन्होंने क्या किया, ऑपरेशन दंतक चलाया। ये हमारा जो है सिक्किम बहुत छोटा सा राज्य है, इधर भूटान है हमारा, इधर नेपाल है हमारा, ऊपर पूरा चाइना है, ठीक है। तो इस क्षेत्र में भी इन्होंने जो है क्या किया, रोडों का निर्माण किया, रोड्स बनाई इन्होंने, ठीक है, ऑपरेशन दंतक के, के तहत। अगर मनाली से लेह की बात करें तो विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित सड़क निर्माण जो है 5325 मीटर की ऊंचाई पर जो है मनाली से लेह में इन्होंने सबसे जो हाइट पर हमारी अभी तक की रोड है वो इन्होंने बना दी है मनाली से लेह तक। जोजिला से कारगिल तक इन्होंने सड़क का निर्माण किया है। भारत बांग्लादेश के मध्य में जो है बॉर्डर पर तार लगाने का काम इन्होंने किया है। रमफाल तामू के मध्य जो है सड़क निर्माण किया है इन्होंने। इतने सारे जो है बॉर्डर्स वगैरह पे और दुर्गम जगहों पर काम किए हैं। ठीक है, इसके अलावा नेशनल हाईवेज़ की अगर बात की जाए तो नेशनल हाईवे जो हमारे हैं भारत के राष्ट्रीय राजमार्ग की अगर बात करोगे तो कुल लंबाई कितनी है, एक लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ तीस किलोमीटर जो है नेशनल हाईवे की लंबाई है। जो हमारे दो परसेंट लंबाई वाला ये हमारा है, यानी कुल रोड का कितना है सिर्फ दो परसेंट और वर्क इस पर कितना है चालीस परसेंट का बोझ इस पर पड़ता है, यानी टोटल रोड्स का फोर्टी परसेंट जो है इसी पे जो जितना भी हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, जितना भी हमारी वाहन चल रहे हैं सबसे ज़्यादा, तो फोर्टी परसेंट यूज़ में है और इसमें इसकी लंबाई सिर्फ कितनी है टोटल की दो परसेंट है। समझे आप। भारत में कुल जो हमारा नेशनल राज्य राष्ट्रीय राजमार्गों की बात करें तो दो सौ सैंतालीस अब बन गए हैं, जिसमें से चौंसठ हमारे प्रमुख हैं। ठीक है, सबसे लंबा जो हमारा नेशनल हाईवे क्या है एन एच फोर्टी फोर है, जिसकी लंबाई सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर आपको बता चुके हैं हम। कहाँ से जाता है, श्रीनगर से होकर ये कहाँ तक जाता है, जम्मू कश्मीर, ओ श्री जम्मू कश्मीर श्रीनगर से होते हुए कहाँ तक जाता है, कन्याकुमारी तक। ठीक है, ये हमारा क्या है एन एच फोर्टी फोर है, जो हमारा भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग है। ठीक है, एन एच फोर्टी फोर। अगर बात करेंगे जो हमारा इधर सेकंड सबसे बड़ा था एन एच क्या था, ट्वेंटी सेवन। ठीक है, एन एच ट्वेंटी सेवन। जब आपको बताया थे आपको कि पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण गलियारा, तो हमारा ये उत्तर दक्षिण गलियारा था और पूर्व पश्चिम गलियारे में हमने क्या बताया था, जो हमारी रोड जाती है कहाँ से कहाँ तक, पोरबंदर से लेकर और सिलचर तक ये हमारी रोड जाती है। ठीक है, हमारा क्या है एन एच ट्वेंटी सेवन है, पैंतीस सौ सात किलोमीटर का। ठीक, तो ये हमारा जो है दूसरा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग, सबसे लंबा क्या है एन एच फोर्टी फोर है, जो हमारा सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर है। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी तक जाता है तमिलनाडु के। सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग अगर बात करेंगे तो N H forty seven A हमारा है। ये हमारा सिर्फ पाँच दशमलव नौ छः किलोमीटर का, सिर्फ पाँच किलोमीटर का है, जो केरल के वेम्बानाड झील में स्थित है, वेलिंगटन द्वीप पर स्थित है। आपको जब वेलिंगटन द्वीप पढ़ा रहे थे, जब आपको द्वीप पढ़ाए तो आपको भी ये राष्ट्रीय राजमार्ग हम बताए थे, वेलिंगटन द्वीप जब आपको पढ़ा रहे थे। ठीक है, भारत में राष्ट्रीय राजमार्ग की अगर लंबाई की बात करें तो सबसे अधिक कहाँ नेशनल हाईवे हैं, महाराष्ट्र में सबसे अधिक हैं। उसके बाद महाराष्ट्र के बाद हमारा उत्तर प्रदेश, प्यारा उत्तर प्रदेश आता है। उसके बाद हमारा राजस्थान आता है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो क्या आता है, मध्य प्रदेश आता है। ठीक है, तो M M H U P R J M P. ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे सबसे ज़्यादा किसमें, महा यूपी राज एमपी, ठीक। इसके अलावा भारत का सबसे लंबा नदी पुल की अगर बात करेंगे तो भारत में सबसे लंबा नदी पुल जो हमारा है वो कहाँ है? वो असम राज्य में है। असम राज्य में ब्रह्मपुत्र की सहायक लोही लोहित नदी पर जो है स्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी आपको पढ़ाई थी तो लोहित नदी भी आपको बताई थी, ठीक है। लोहित नदी पर जो स्थित है उसका उद्घाटन जो है तीन मई 2017 को अभी हुआ था। डोला सादिया नामक उसका जो है नाम है। भूपेन हजारिका भी उसका नाम है, ठीक है। भूपेन हजारिका के नाम पे भी उसका नाम रखा गया है, ठीक है। भूपेन हजारिका आपको याद होगा, अभी इनको जो है भारत रत्न भी मिला था पिछली बार, ठीक है, जब प्रणब मुखर्जी जी को मिला था, ठीक है। तो डोला सादिया और भू कहा गया, इसे भूपेन हजारिका भी नाम दिया गया। इसकी कुल लंबाई क्या है? नौ दशमलव एक पाँच किलोमीटर है, ठीक है। नौ किलोमीटर का ये पुल है। ये अभी तक भारत का सबसे लंबा नदी पुल है, ठीक है। असम राज्य में है, ब्रह्मपुत्र की सहायक लोहित नदी पर है। डोला सादिया भी इसको डोला सादिया नाम से जाना जाता है और भूपेन हजारिका नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करेंगे जल परिवहन की, जल परिवहन में अगर बात करेंगे तो जल परिवहन हमारा अंतर्देशीय जल परिवहन या बंदरगाह जल परिवहन, रोड परिवहन आपका हो गया, जल परिवहन थोड़ा सा देख लें, इसके बाद थोड़ा सा ट्रेन के बारे में आपको बताएंगे, बस इतना ही आपका आज का टॉपिक है, ठीक है। अंतर्देशीय जल परिवहन की अगर बात करेंगे तो भारत में कुल चौदह हज़ार पाँच सौ किलोमीटर अंतर्देशीय जल परिवहन के विकास की क्षमता है, ठीक है। यानी नदियों से और नहरों से, झीलों से, सागर से, इन सब की अगर मिला के बात करें तो हम चौदह हज़ार पाँच सौ किलोमीटर अंतर्देशीय जल परिवहन हम कर सकते हैं। जल परिवहन की अगर बात करें, मार्ग के विकास की क्षमता जो है नदी, नहर, झील, सागर आदि में है। संस्थान की अगर बात करें तो भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण हमने बनाया है, नेशनल भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण अभी हमने कहाँ बनाया है? नोएडा में इसका मुख्यालय है। राष्ट्र भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण। क्षेत्रीय कार्यालय हमने बनाए हैं इसके गुवाहाटी, कलकत्ता, पटना और कोचीन में, चार जगह हमने बना लिए हैं, ठीक है। चार भागों में बांटा हमने, कहा कि एक एक किनारा दे देते हैं समुद्र वाला, ठीक है। तो सबसे पहले इधर हमने किसको ले लिया? पटना को ले लिया, ठीक। इधर हमने किसको ले लिया? कलकत्ता को ले लिया। इधर हमने किसको ले लिया? कोचीन को ले लिया। इधर ही हमने कहीं असम में जो है ले लिया किसको? गुवाहाटी को, ठीक है। क्योंकि जलमार्ग हैं तो समुंदर से लगे लगे होंगे, ठीक है। तो इसके सारे किनारे हमने क्या है, गुवाहाटी, कलकत्ता, पटना और कोचीन में ले लिए, ठीक है। दस हमारे जो हैं राष्ट्रीय जलमार्ग बनने का कार्य प्रारंभ किया गया है, जिसमें से छः हमारे जो है नेशनल वाटर हाईवे क्या कर गए हैं, बन गए हैं। नेशनल वाटर हाईवे बन गए, एन डब्ल्यू एच बन गए हैं छः। चर्चा करेंगे हम छः के बारे में। राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान हमारा कहाँ है? पटना में है। केंद्रीय जल परिवहन निगम कहाँ है? कलकत्ता में है। और राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान कहाँ है? गोवा में। अगर ध्यान देंगे, राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौ परिवहन नौवहन संस्थान कहाँ है? पटना में। केंद्रीय जल परिवहन निगम कहाँ है?
याद रखना जल परिवहन निगम, निगम कहाँ है? कलकत्ता में। और राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान, क्रीड़ा खेल कहाँ होगा, क्रीड़ा कहाँ होगा? गोवा में, ठीक है। नौवाहन की बात अगर करें तो पटना, नए नए वाहन वहाँ मिलेंगे, ठीक है। और जल परिवहन निगम की बात करें अगर तो कलकत्ता, वहीं क्रीड़ा संस्थान की बात करें तो गोवा, बिना देखे मार दो, ठीक है। अगर नेशनल वाटर हाईवे की बात कर रहा है तो N W H one, national water highway first की अगर बात करें तो उन्नीस सौ छियासी में बना था। प्रयागराज से लेकर हल्दिया तक जो है ये बनाया गया था। प्रयागराज से हल्दिया, प्रयागराज में गंगा नदी है तो गंगा नदी से लेकर हुगली नदी तक ये बना दिया गया था। 1620 किलोमीटर इसकी लंबाई है। यूपी, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल से ये गुजरता है। सबसे पुराना जो है नेशनल वाटर हाईवे है ये, सबसे लंबा जो है अभी तक का नेशनल वाटर हाईवे है। इलाहाबाद से पटना तक जो है ये जाता है उस 600 किलोमीटर, उसके बाद पटना से फरक्का तक ये 460 किलोमीटर तक जो है ये बना हुआ है, ठीक है, 1060 ऐसे हो गया, ठीक। उसके अलावा अगर बात करेंगे नेशनल वाटर हाईवे द्वितीय की, सेकंड की, तो हमारा ये सादिया से जाता है धुवरी तक, ठीक है, सब असम में हमारा ये पूरा है। 1988 में ये बना था, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। तीसरा सबसे लंबा जो है ये है हमारा नेशनल वाटर हाईवे। ब्रह्मपुत्र नदी के सहारे ये बना हुआ है। 29 दिसंबर 2017 में सागर माला परियोजना के तहत इसको बनाया गया है, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करेंगे एन एस थ्री की, एन डब्ल्यू एस थ्री की, तो हमारे कहाँ है? कोल्लम कोट्टापुरम, कोल्लम कोट्टापुरम में। ये भी दोनों हमारे कहाँ है? केरल में है, ठीक है। 1993 में ये बना था, 205 किलोमीटर लंबा है। उद्योग मंडल नहर जो है इसी से जुड़ी हुई है और चंपाकारा नहर भी यहाँ से जुड़ी हुई है, 14 किलोमीटर, ठीक है। अगर आप N H N W H four की बात करेंगे, नेशनल वाटर हाईवे फोर की बात करेंगे, तो हमारा काकीनाडा से लेकर कहाँ तक है? पुदुचेरी तक है। कॉपी पेन आप निकालेंगे तभी आपको चीज़ें याद रहेंगी, ठीक है। और लाइक सब्सक्राइब करते रहिए भैया चैनल को। काकीनाडा से पुदुचेरी कहाँ जाना है हमको? काकी से कहाँ जाना है? पुद्दू तक। तो हम पहुँच जाएंगे कहाँ? एन डब्ल्यू एच फोर की बात कर रहे हैं भैया हम, चार नंबर में क्या है? काकी से पुद्दू तक, ठीक। 2008 में ये बना था, एक हज़ार पंचानवे किलोमीटर है, सेकंड लार्जेस्ट हमारा है, ठीक है। ये N S N W H first था हमारा, फर्स्ट वाला फर्स्ट पे है, दो वाला तीन पे है, और हमारा एन डब्ल्यू एच फोर जो हमारा है वो सेकंड पे है, ठीक है, इसको ध्यान रखना। और अगर आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना तक जो है ये जाता है। काकीनाडा नहर इसी पर बनी है, इसुरु नहर इसी पर बनी है, ठीक है, कम्योमुर नहर इसी पर बनी है, गोदावरी और कृष्णा नदी इसी से आकर जुड़ती हैं। गोदावरी ने जो है भद्राचलम से होते हुए राजमुंदरी में आकर मिल जाती हैं और वजीराबाद से होते हुए विजयवाड़ा में कृष्णा जो है नदी आकर इसमें मिलती है, ठीक है। तो ये हमारा पूरा रूट है, कहाँ से? काकीनाडा से लेकर पुदुचेरी तक है हमारा, काकीनाडा से पुदुचेरी। जब आपको मैप दिखाएंगे तो आपको पूरा समझ में आएगा, थोड़ी देर सब्र रखिए। एन डब्ल्यू एच फाइव की अगर बात करेंगे तो हमारा जियोन खली से हमारा कहाँ तक है? पारादीप तक है।
जियोन खली से कहाँ तक है? पारादीप तक। 2008 में बना था, 623 किलोमीटर, मुख्यतः उड़ीसा में जो है, वेस्ट बंगाल में ये, उड़ीसा में और वेस्ट बंगाल में है। ठीक है, जियोन खली से लेकर कहाँ तक? पारादीप उड़ीसा तक। ठीक है, ये हमारा ऐसे आया है, इसमें जो है मलाई नदी एक जुड़ जाती है, एक जो हमारी ब्राह्मणी नदी दोनों जुड़ जाती है आके हैं उड़ीसा में। ठीक है, इसके अलावा बात करें लखीपुर से भागा है, लखीम नहीं है, लखीपुर है, लखीपुर से भागा, लखीपुर से लास्ट हमारा जो है एन डब्ल्यू एस सिक्स है, लखीपुर से भागा तक हमारा 2013 में बना था, 121 किलोमीटर है, असम में बराक नदी पर बना है, सबसे नया जलमार्ग है, सबसे छोटा जलमार्ग है। ठीक है, सिर्फ 121 किलोमीटर सबसे छोटा जलमार्ग हमारा जो सबसे नया बना है एन डब्ल्यू एच सिक्स हमारा लखीपुर से कहाँ तक है? भागा तक है असम में। ठीक है, अगर मैप आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये हमारा सबसे पहले हमने बताया था आपको प्रयागराज से लेकर हल्दिया तक बना है हमारा कौन सा एन डब्ल्यू एच फर्स्ट जो हमारा सबसे बड़ा है। ठीक, उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारा एन डब्ल्यू एच टू जो हमारा सेकंड पर सबसे बड़ा है, ये हमारा धुबरी से लेकर सादिया तक गया है, धुबरी से लेकर सादिया तक आपको दिख रहा है, धुबरी सादिया असम में है पूरा ये। उसके अलावा अगर बात करेंगे एन डब्ल्यू एस थ्री की, तो ये हमारा नेशनल वाटर हाईवे थ्री है, ये हमारा कहाँ है? कोट्टायम से लेकर कोल्लम तक है हमारा, ये क्या है? एन डब्ल्यू एच थ्री है। ठीक है, एन डब्ल्यू एच फोर की अगर बात करेंगे तो ये हमारा एन डब्ल्यू एच फोर है, पुदुचेरी से काकीनाडा या काकीनाडा से पुदुचेरी है। ठीक है, कहाँ से? काकीनाडा से लेकर पुदुचेरी तक फैला है एन डब्ल्यू एच फोर। ठीक है, तो एन डब्ल्यू एच फोर जो हमारा है, हमारा सेकेंड लार्जेस्ट है। ठीक है, सेकेंड लार्जेस्ट हमारा कौन सा है? काकीनाडा से पुदुचेरी चार नंबर वाला। पाँच नंबर वाला अगर हम बात करेंगे तो ये हमारा पाँच नंबर है, पारादीप से लेकर कहाँ तक है? जियोन खली तक है, जियोन खली तक है। ठीक है, तो ये हमारा जियोन खली एन एच फाइव है। उसके अलावा एन एच सिक्स जो हमारा सबसे छोटा है हमारा कहाँ है? बहुत छोटा आपको दिख रहा है, भागा से लेकर लखीपुर है N H six, N W H six. ठीक है, ये हमारे छोटे छोटे हैं असम में दो, कौन सा? एन एच टू और एन एच सिक्स दोनों हमारे असम में हैं। ठीक है, धुबरी से सादिया, भागा से लखीपुर। ठीक है, एन डब्ल्यू एच जो द्वितीय है वो हमारा धुबरी से सादिया है, और एन डब्ल्यू एच सिक्स जो हमारा भागा से लखीपुर है, जो सबसे छोटा और सबसे नया बना हुआ है। ठीक है, तो ये हमारे क्या हो गए, सारे के सारे हो गए हमारे नेशनल वाटर हाईवे। ठीक, अब इसके अलावा बंदरगाहों की बात कर लें, जो आपके लिए जहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो बड़े बंदरगाह जो है इन पर जो है बर्डन पूरा है सेवेंटी सिक्स परसेंट, और छोटे बंदरगाहों पर बहुत कम बर्डन है, चौबीस परसेंट छोटे बंदरगाहों पर बर्डन है। कांदला बंदरगाह की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट बंदरगाह है आपका, गुजरात में कच्छ की खाड़ी में बना हुआ है। गुजरात आपको याद आ रहा है, कुछ ऐसा जो है बना होता है गुजरात। ठीक है, तो ये आपकी होती है कच्छ की खाड़ी। ठीक है, तो ये हमारी कच्छ की खाड़ी है, कच्छ की खाड़ी में जो है हमारा बना होता है क्या, कांदला बंदरगाह। इस बंदरगाह को ज्वारीय बंदरगाह कहते हैं। ठीक है, ज्वार से बना हुआ है एकदम, जो हमारा ये मतलब नेचुरल बना हुआ है, इसलिए इसको ज्वारी बंदरगाह भी कहते हैं। इसके अलावा क्योंकि यहाँ पर जो है ज्वारी नदियाँ गिरती हैं। 1965 में अगर बात करें तो प्रथम एशिया का प्रथम यहाँ पर ईपीजेड यानी एक्सपोर्ट प्रोमोजिंग जोन बनाया गया था, ठीक है, निर्यात संवर्धन क्षेत्र इसको बनाया गया था, ठीक है। इसको मुक्त क्षेत्र जो है घोषित कर दिया गया था 1998 में। भारत का सबसे बड़ा आयातित बंदरगाह है, क्योंकि पूरे उत्तर भारत को जो गुड्स यानी वस्तुएँ हैं इसी बंदरगाह से जाती हैं। जैसे मान लो ये हमारा जो है गुजरात है यहाँ पर, ठीक है, उसके ऊपर ये पूरा हमारा उत्तर भारत है, ठीक है। उत्तर भारत में जब यहीं से जो वस्तुएँ आती हैं पूरी दुनिया में विदेशों से जो जो आती हैं, यहीं से सारा सामान जो है उत्तर भारत में सप्लाई होता है, ठीक है। इसलिए इसका जो है यानी यूपी, बिहार और जितने भी उत्तर वाले राज्य हैं समुद्र से जुड़ा हुआ और तो कोई है नहीं उधर आसपास में, तो यहीं से जो है सारा एक्सपोर्ट होता है। इसीलिए जो है यहाँ का एक्सपोर्टिंग सिस्टम बहुत बड़ा है और आयातित बंदरगाह सबसे बड़ा ये भारत का हो गया है, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा आयातित बंदरगाह है। चार अक्टूबर 2017 को इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया था, कांडला का दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह कर दिया गया था। नाम परिवर्तन कर करके खाली क्वेश्चन बढ़ गए हैं, तो रटो भैया बैठ के, ठीक है। इसके अलावा बम्बई की बात अगर करें तो बम्बई बंदरगाह महाराष्ट्र में हमारा है, ये नाम ही से पता है आपको। यह बंदरगाह सालसेट द्वीप पर है, सब पूरा बॉम्बे सालसेट द्वीप पर बसा हुआ है। जब आपको द्वीप पढ़ाए थे तो आपको बताए थे सालसेट हमारा द्वीपों का सात द्वीपों का समूह है, आपको बताए थे बरली, माहिम, ऐसे जो है सात द्वीप हैं जिसमें हमारा बॉम्बे भी है, ठीक है। स्थित जो अगर है प्राकृतिक बंदरगाह है, पहली बात तो भारत का सबसे बड़ा जो है व्यस्त और व्यस्ततम बंदरगाह है, ठीक है। सबसे बड़ा बंदरगाह बम्बई बंदरगाह, सबसे व्यस्ततम बंदरगाह भी बम्बई बंदरगाह है, ठीक है। इसके अलावा हमने नहावा बंदरगाह जो है महाराष्ट्र में दूसरा देखा है, जस्ट उसके नीचे बम्बई वाले के, क्यों हमने इसको बना लिया है। बम्बई बंदरगाह के भार को कम करने के लिए इसको हमने बनाया है। इस बंदरगाह को जो है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? जवाहरलाल नेहरू। किस बंदरगाह को हम जानते हैं? जो हमारा नहावा बंदरगाह है उसको हम जवाहरलाल नेहरू के नाम से भी जानते हैं। यह बंदरगाह आधुनिक तकनीक से निर्मित मशीनीकृत जो है बंदरगाह है, आधुनिक तकनीक से निर्मित मशीनीकृत बंदरगाह है। भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह है या भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह भी है, ठीक है। कृत्रिम बंदरगाह है, सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है। हमने क्यों बनाया है? हमने जो बॉम्बे का हमारा पोर्ट है उसके बर्डन को हमने कम करने के लिए, क्योंकि वहाँ बर्डन बहुत ज़्यादा था, क्योंकि वो पूरे उत्तर भारत में वस्तुएँ जो है ये वहाँ से आकर जो है पूरे उत्तर भारत में सप्लाई होती थी, इसलिए वहाँ का काम कम हो जाए इसलिए हमने उसके पास में एक कृत्रिम बंदरगाह बनाया। तो इसको हमने क्या बनाया? सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह बनाया। इसको हम जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के नाम से जानते हैं, नहावा बंदरगाह को। इसके अलावा जो है इसको जो है बम्बई बंदरगाह के भार को कम करने के लिए बनाया गया था, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें मरमा गोवा बंदरगाह, तो नामी में आपके गोवा आ गया है, गोवा में है, जुआरी नदी के तट पर ये बना हुआ है। गोवा में मांडवी और जुआरी दो प्रमुख नदियां हैं, आपको पता है। इस बंदरगाह से लोहा का निर्यात जो है ईरान देश को होता है। हम यहाँ से जो है लोहा कहाँ बेचते हैं? गोवा से ईरान भेजते हैं। मरमा गोवा बंदरगाह का नाम है, प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो इस घाट पे जितने भी आपको दिख रहे हैं ज़्यादातर प्राकृतिक दिखेंगे, और इस घाट पर ज़्यादातर आपको क्या दिखेंगे? कृत्रिम दिखेंगे। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है किस घाट पर। ये हमारा जो है पश्चिमी है, और वेस्ट में हमारे क्या है? नेचुरल ज़्यादा है, ठीक है, और, और हमारे ईस्ट में क्या है? आर्टिफिशियल ज़्यादा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा न्यू मंगलौर की अगर बात करेंगे, कर्नाटक में हमारा न्यू मंगलौर बंदरगाह है। आपको न्यू मंगलौर द्वीप भी पढ़ाए थे जब कर्नाटक पढ़ाए थे, तो उसी पे बसा हुआ पूरा है। Also known as a coffee port of India. Karnataka जो हमारा कॉफ़ी उत्पादन में पहले स्थान पर है, इसलिए इसको हम कॉफ़ी पोर्ट ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, ठीक है। कॉफ़ी पोर्ट ऑफ वर्ल्ड जो है हम किसको बोलते हैं? हम सेंटी सेंट सेंटोस पोर्ट, सेंटोस पोर्ट जो है ब्राज़ील का हमारा एक सेंटोस पोर्ट है, क्या नाम है उसका? सेंटोस पोर्ट, ठीक है। तो जो हमारा सेंटोस पोर्ट है हमारा कहाँ है? ब्राज़ील में है। इसको हम क्या कहते हैं? कर्नाटक का जो है, इसको हम विश्व का सबसे मतलब कॉफ़ी पोर्ट बोलते हैं, कॉफ़ी बंदरगाह बोलते हैं। और कॉफ़ी पोर्ट जो इंडिया का हमारा कॉफ़ी पोर्ट है उसे हम न्यू मंगलोर का बोलते हैं, ठीक है। कोचीन बंदरगाह की अगर बात कर लें हम लोग, कोचीन हमारा केरल में होगा। केरल की वेम्बानाथ झील के किनारे यह बसा है। वेम्बानाथ झील को अरब सागर की रानी भी कहा जाता है। यह अरब सागर के पूर्व का वेनिस भी कहलाता है, ठीक है। भारत का एलएनजी टर्मिनल है ये, ठीक है, एलएनजी टर्मिनल है। और भारत में तीन एलएनजी टर्मिनल हैं, एक तो कोचीन है, ठीक है, एक दाहेज है और हाजिरा है, ठीक है, हजीरा है। तो कोचीन, दाहेज और हजीरा, दाहेज और हजीरा गुजरात में है, कोचीन हमारा केरला में। भारत का रासायनिक बंदरगाह इसीलिए इसे कहा जाता है, किसे? दाहेज को कहा जाता है, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा रासायनिक बंदरगाह है। भारत का सबसे बड़ा शिपयार्ड कोचीन में स्थित है। सेकंड हमारा जो सबसे बड़ा शिपयार्ड है वो कहाँ है? विशाखापट्टनम में है। तूतीकोरिन बंदरगाह की अगर बात करें, हमारा तमिलनाडु में है, कृत्रिम बंदरगाह है, ठीक है। यह कम गहरा बंदरगाह है, पाँच किलोमीटर दूर समुद्र में ही जो है जलयान खड़े करने पड़ते हैं, क्योंकि जैसे देखो ये पोर्ट हमारा है, ठीक है, तो पानी का जहाज़ हमारा जब चलता है तो हमारे पूरा जहाज़ ऐसे ऊपर तो नहीं तैरता रहता है, ठीक है, इसके अंदर पानी भरा रहता है, ये हमारा आधा पानी के अंदर चलता है। अगर ये पानी के अंदर ना चले, सामान भरेंगे तो ये पलट सकता है, ठीक है, तो ऐसे पानी के अंदर थोड़ा सा चलता है, ठीक है। जब ये पानी के अंदर चलता है तो जब जहाँ पर जो है तट की गहराई कम होगी जैसे मान लो तट की गहराई कम है, यहाँ तट जो है बहुत गहरा है, ठीक। अब मान लो ये इतना डूब के अंदर आ रहा है तो ये यहीं तक आ पाएगा, इसके बाद इसका जो है ये सिरा लगने लगेगा तो यहाँ तक ये नहीं पहुँच सकता है, इसीलिए जो है पाँच किलोमीटर दूर ही इसमें जो है खड़े करने पड़ जाते हैं, क्योंकि ये कम गहरा बंदरगाह है, कृत्रिम बंदरगाह है जो ऐसे हमने खुद बनाया है और एक कम गहरा है, पाँच किलोमीटर दूर इसलिए खड़ा पड़ना है। इसे मत्स्य बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। अब एक कम गहरा है तो इसमें मछली पकड़ना आसान होगा, इसलिए मस्त मत्स्य बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। वीवो चिदम्बरम बंदरगाह के भी नाम से इसे जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे अगर हम चेन्नई बंदरगाह तमिलनाडु में हमारा एक है, भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है, ठीक है। जो हमने सबसे पहले आर्टिफिशियली बनाया था वो हमारा कौन सा है, चेन्नई बंदरगाह। यह जो है भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है। पहला आपको बता चुके हैं हम, पहला भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह बम्बई बंदरगाह है, दूसरा हमारा जो सबसे बड़ा बंदरगाह है वो कौन सा है, चेन्नई बंदरगाह, ठीक है। जो ये पहला बम्बई जो हमारा था वो प्राकृतिक था और ये हमारा दूसरा है, ये हमारा क्या है, कृत्रिम है। इसे खुला बंदरगाह भी कहते हैं, ठीक है, ओपन है। भारत की स्थलाकृति की ऊंचाई जो है चेन्नई समुद्र तल से मापी जाती है, ठीक है। अच्छा, बम्बई बंदरगाह से इतना इम्पोर्ट होता है इसीलिए उसको हम क्या बोलते हैं, आ, हम आ, उसे गेटवे ऑफ इंडिया बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो भारत की स्थलाकृति की ऊंचाई हमारी चेन्नई समुद्र तल से मापी जाती है। यानी हम लोग जब बात करते हैं ना कि किस कहीं हम लोग जाते हैं, कहीं लिखा रहता है रेलवे स्टेशन पे समुद्र तल से छिहत्तर किलोमीटर ऊंचा, समुद्र तल से 200 किलोमीटर ऊंचा है, जो भी लिखा रहता है तो वो क्यों लिखा रहता है, क्योंकि हम वो कहाँ से मापते हैं हम लोग, वो हम लोग मापते हैं चेन्नई से, ठीक है। चेन्नई की जो गहराई है समुद्र तल की, उससे हम लोग मापते हैं, क्या मापते हैं, जितने भी हमारी स्थलाकृतियाँ हैं उनकी ऊंचाई उनके उसके आधार पे हम मापते हैं, ठीक है। कहाँ से ले आए हैं उसको, चेन्नई से, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। इसके अलावा अगर बात करें हम रन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु की, तो चेन्नई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए हमने रन्नौर बंदरगाह बना दिया। जैसे हमने बम्बई के बंदरगाह के दबाव कम करने के लिए हमने जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह बनाया था, ठीक है, नहाता बोलते हैं उसको। इसके अलावा रन्नौर बंदरगाह जो है तमिलनाडु हमारा जो है, इसको हमने क्या किया, चेन्नई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए बना दिया है। एक निजी क्षेत्र का निर्मित है, ठीक है, यानी प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप पर बना, निजी क्षेत्र द्वारा निर्मित है। कोयले से संचालित बंदरगाह है, कोयले से संचालित बंदरगाह है। इसका नया नाम कामराज बंदरगाह कर दिया गया है। तमिलनाडु के जो संस्थापक थे कामराज उनका नाम है, तो उन्हीं के आधार पर इसका नाम कर दिया गया कामराज बंदरगाह। एडीबी यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक द्वारा ये फंडिंग प्राप्त करता है हमारा ये कामराज बंदरगाह। इसके अलावा बात करें अगर हम नवे बंदरगाह की, तो विशाखापट्टनम बंदरगाह हमारा जो आंध्र प्रदेश में है, यह हमारा डॉल्फिन नोज पहाड़ी के अंदर बना हुआ है, क्योंकि यह पहाड़ी समुद्र लहरों और ज्वार से बंदरगाह की रक्षा करती हैं। इसी पहाड़ी को डॉल्फिन नोज पहाड़ी कहा जाता है। विशाखापट्टनम बंदरगाह हमारा कहाँ बना हुआ है, डॉल्फिन नोज पहाड़ी के अंदर बना हुआ है।
भारत का सबसे गहरा बंदरगाह हमारा कौन सा है? विशाखापट्टनम बंदरगाह है, ठीक है। ये सब क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, ध्यान से रखिएगा, बहुत ज़्यादा फालतू की चीज़ें आपको नहीं दे रहे हैं हम, जितना काम के क्वेश्चन बनते हैं। सबसे गहरा हमारा कौन सा है? विशाखापट्टनम। सबसे बड़ा हमारा कौन सा है? बॉम्बे। सब, और सेकंड हमारा जो सबसे बड़ा है वो कौन सा है? चेन्नई, जो हमारा आर्टिफिशियल है, आर्टिफिशियली वाला सबसे बड़ा कौन सा है? वो हमारा चेन्नई। अगर आर्टिफिशियल में सबसे बड़ा पूछेगा तो चेन्नई हो जाएगा। पारादीप बंदरगाह की अगर बात करें उड़ीसा में, तो ये कलकत्ता और चेन्नई बंदरगाहों के भार को कम करने के लिए बनाया गया, ठीक है। कलकत्ता और चेन्नई, चेन्नई के लिए वैसे तो हम एक बना चुके थे, लेकिन फिर भी नहीं अगर कम हुआ तो कलकत्ता और चेन्नई के बर्डन को हम थोड़ा और कम करना चाह रहे थे, इसलिए हमने क्या किया, पारादीप बंदरगाह बना दिया, ठीक है। एक इधर हमारा चेन्नई में था, एक हमारा इधर कलकत्ता में था, हमने एक बीच में क्या बना दिया, उड़ीसा में पारादीप बना दिया, ताकि इसका भी कम हो जाए और इसका भी कम हो जाए, ठीक है। तो हमने पारादीप बीच में एक बना दिया। सबसे गहरा जो है पोताश्रय हार्बर पारादीप का है, ठीक है। जो पोताश्रय हार्बर हमारा है सबसे गहरा, वो कहाँ है? पारादीप में है। पोताश्रय हार्बर कहाँ होता है? जहाँ हम लोग पोत जो है रोकते हैं, खड़ा करते हैं अपना जहाज़ लाके। हमने बताया था आपको ना, दूर खड़ा करना पड़ता है। तो सबसे गहरा कहाँ का है? ये हमारा जो है पारादीप का है। इसके अलावा कोलकाता हल्दिया बंदरगाह की अगर बात करें, वेस्ट बंगाल में हमारा है, या हुगली नदी पर स्थित है, इसलिए इसे नदी पत्तन बंदरगाह भी कहते हैं, ठीक है। नदी पर बना है, बाकी सब समुद्र में है, देख रहे हो, इसलिए इसे नदी पत्तन बंदरगाह भी कहा जाता है। हुगली नदी में ज्वार आने के कारण इसे ज्वारी नदी, ज्वारी द्वीप भी कहा जाता है, ठीक है। इसे पूर्व का लंदन या पूर्व का बोस्टन भी कहते हैं, ठीक है। पूर्व का लंदन या पूर्व का बोस्टन भी कहते हैं व्यापार के देखते हुए। दो पोताश्रय यहाँ पर हैं, पोर्ट पर एक बना हुआ है हमारा, एक समुद्र पर बना है। समुद्र पर हमारा जो है वो आप जानते हैं, आपको द्वीप हम पढ़ा चुके हैं, डायमंड हार्बर। इसके अलावा आपको जो बात कर रहे थे हम इधर, ये हमारा क्या है, सिदिरपुर, खिदिरपुर सॉरी, ठीक है, हमारा खिदिरपुर जो हमारा है, दो पोताश्रय यहाँ पर हैं। पोर्ट ब्लेयर हमारा अंडमान में, निकोबार में जो है एक हमारा जो है बंदरगाह है, ठीक है। इसके अलावा परियोजनाओं की अगर बात करें तो हमारा समुद्र सेतु परियोजना जो है, यह परियोजना मन्नार की खाड़ी को पाक खाड़ी से जोड़ने के लिए बनाई गई है। किस लिए? आप देखेंगे अगर तो आपको मैप थोड़ा सा दिखाएं तो ये आपको ये नीचे हमारा श्रीलंका दिख रहा है, ये हमारा क्या दिख रहा है, प्यारा भारत दिख रहा है, ठीक है। तो इस भारत में अगर आप देखेंगे यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर धनुषकोडी दिख रही है, ठीक है। यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये हमारा दिख रही है तलैया मन्नार। यहाँ हमारा ये इसे आदम का पुल बोलते हैं, राम सेतु बोलते हैं, एडम्स ब्रिज बोलते हैं, ठीक है। वही है ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको सम्मत दे भगवान, तो आदम बोल लो, ठीक है, चाहे राम बोल लो, चाहे एडम्स बोल लो, सबकी अपनी अपनी भाषा है, सब अपनी अपनी मान्यता है। फिलहाल यहाँ पुल बना हुआ है जो हर धर्म में भगवान माने जाते हैं, उन्होंने ही बनाया है, ठीक है। चाहे एडम्स ब्रिज कह लो, चाहे राम सेतु कह लो, चाहे आदम का पुल कह लो, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये बना हुआ है, इसकी अगर हम बात करें तो ये हमारा कहाँ से, धनुषकोडी से तलैया मन्नार तक जाता है, ठीक है। पाक की खाड़ी इधर हमारी ये, इधर का जो पानी है इसे पाक की खाड़ी, इधर का जो पानी है मन्नार की खाड़ी से बोलते हैं, ठीक है। तो इसको जोड़ने के लिए हमने क्या किया है, सेतु समुद्रम परियोजना बनाई है, ठीक है। तो जिसकी लंबाई कितनी होगी, एक सौ सड़सठ किलोमीटर, चौड़ाई होगी तीस किलोमीटर और बारह मीटर जो है इसकी गहराई, समझे। सेतु समुद्रम योजना इसे कहते हैं। इसके अलावा हमने दूसरी योजना जो अभी स्टार्ट की, सागरमाला परियोजना, चर्चा में खूब रही है। इकतीस जुलाई 2015 को हमने इसको स्थापित किया था। 12 बंदरगाह तथा 1208 द्वीप समूहों को हमने विकसित करने हेतु इसको विकास किया है। छः इसमें हमने मेगा पोर्ट यानी पोर्ट्स में मेगा पोर्ट्स हमने बनाने सोचे हैं, ठीक है। यानी पोर्ट्स छोटी चीज़ है, इसके अलावा हम उसको सोच रहे हैं इतना ज़्यादा डेवलप करें कि वो मेगा पोर्ट हमारे हो जाएँ। तो उसमें हम क्या क्या कौन कौन सा द्वीप ले रहे हैं, एक तो हमारा सागर द्वीप हमने वेस्ट बंगाल में, पाराद्वीप पारा बाहरी द्वीप हमारा उड़ीसा में, सिरखजी द्वीप तमिलनाडु में, इनायम द्वीप तमिलनाडु में, बेलकरी द्वीप तमिलनाडु में और वाधवन द्वीप महाराष्ट्र में हमें ये बनाने हैं, ठीक है। ये हमारा जो है क्या है, सागरमाला परियोजना। अगर सागरमाला परियोजना आप देखना चाहते हैं तो आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, साइज़ थोड़ा सा कम कर दें जिससे आपको ये थोड़ा सा दिखने लगे अच्छे से, ठीक है। अभी आपको अच्छे से दिख रहा है, तो ये आपको दिख रहा है, ये आपको लग रहा है हमारी सागर से हमने क्या किया है, माला पहनाया। तो ऐसे हम जो है सारे द्वीपों को जोड़ने का रास्ता बनाएंगे जिससे हमारे सारे द्वीप और सारे बंदरगाह आपस में कनेक्टिविटी बढ़े। कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, सागरमाला परियोजना ऐसे चला रहे हैं, ठीक है। ये आपको दिख रहा है पूरा, ओके। तो आगे बढ़ते हैं सागरमाला परियोजना के बाद में, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आप बात करें तो हम बात करेंगे भारतीय रेलवेज़ की। तो भारतीय रेलवे में अगर आप देखेंगे विकास की अगर बात करें तो 1814 में जो है प्रथम बार रेल का संचालन किया गया। कब? 1814 में पहली बार हमने जो है ट्रेन का सफ़र किया। तब भैया अंग्रेज़ों का शासन था, अंग्रेज़ों ने कहा कि भैया व्यापार जो है हमें अपना बढ़ाना है और व्यापार बढ़ाने के लिए चाहिए कनेक्टिविटी। रोड्स तो बहुत बढ़िया थी नहीं, रोड से भैया कितना सामान बैलगाड़ी से ढोया जाएगा, कार्स उतनी डेवलप नहीं थी, हमारी टेक्नोलॉजी इतनी नहीं थी कि हम रोड से सामान उतना ज़्यादा ढो पाएँ। तो हमने सोचा सस्ता और सबसे बढ़िया है कि ट्रेन जो ब्रिटेन में चली रही है यहाँ भी जो है थोड़ा जुगाड़ बना के चलाया जाए। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक समिति बनाई गई 1831 से 32 में, ठीक है, उस जिसने जो है उद्देश्य, जिसका उद्देश्य क्या था कि भारत में वो रेलवे का विकास करे, ठीक है। तो उस समिति ने क्या किया फिर कि अठारह सौ तैंतीस चौंतीस में कैप्टन स्कॉट के नेतृत्व में मद्रास रेलवे विकास का कार्य सौंप दिया। 1841 में जॉर्ज स्टीव स्टीवनसन को उत्तरी पश्चिमी भारत भेजा गया 1841 में। ठीक है, उसके अलावा 1848 में से छप्पन तक लॉर्ड डलहौजी ने 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में बम्बई से ठाणे तक पहली ट्रेन चली, जिसमें चौदह डिब्बे चार सौ यात्री थे, जिसके बीच में दो स्टेशन पड़ते थे, कौन कौन से? साइन और वायुकुला। ठीक है, ये भारत की बात नहीं थी, 1814 ट्रेन चली थी ब्रिटेन में। हमारे यहाँ कब चली है? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में। समझ में आ गया? बम्बई टू थाने ये ट्रेन चली थी, चौंतीस किलोमीटर का सिर्फ रास्ता है। पहली ट्रेन जो चली थी चौंतीस किलोमीटर तक चली थी, चौदह डब्बे थे उसमें, चार सौ यात्री बैठे थे, दो स्टेशन उसमें पड़ते थे बीच में, एक तो साइन और दूसरा वायुकुला। ठीक ठीक है, बम्बई से चली साइन, साइन से वायुकुला से थाने पहुंच गई। ठीक, चलिए आगे बात करते हैं विकास की। अगर बात करें तो नाइन एटीन फिफ्टी थ्री से एटीन सिक्सटी नाइन की अगर बात करें तो निजी क्षेत्र के तहत ये बनी रही। 1869 से 80 के बीच में सार्वजनिक क्षेत्र में और 1880 से 1947 में निजी और सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों में ये बनी रही। ठीक है, पहले जो है कहा आ, उनका मतलब सिर्फ ट्रेन का विकास से कोई उनका लेना देना नहीं था। उन्होंने कहा निजी क्षेत्र में जो है इसको जब किया जाएगा सरकार को पैसा नहीं लगाना पड़ेगा। ठीक है, सरकार को क्या चाहिए था? ट्रांसपोर्टेशन, जिससे वो कच्चा माल जो है दूरी दूरी से लाकर जो है अपने जहाँ पर उसने व्यापारिक केंद्र खोले हुए थे वहाँ लाए और वहाँ से जो है अपने जहाँ जहाँ उसको एक्सपोर्ट करना था वहाँ एक्सपोर्ट करके फ़ायदा कमाए। तो सरकार ने कहा कि पाँच परसेंट लाभ की हम देते हैं तुमको गारंटी योजना। ईस्ट इंडिया रेलवे कंपनी जो है और ग्रेट इंडिया पेनिनसुलर रेलवे ने जो है यहाँ जो है निजी क्षेत्र में क्या किया, पाँच परसेंट गारंटी योजना का लाभ उठाया और जो है रेलवे निर्माण प्रारंभ किया। ठीक है, अठारह सौ उनहत्तर में कहा इसको कर देंगे हम सार्वजनिक क्षेत्र में, तो उनहत्तर से अस्सी तक ये सार्वजनिक यानी चला तुम्हारा गवर्नमेंट के अंडर में। उसके बाद 1880 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक निजी सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों में चलता रहा। ठीक है, अठारह सौ इकहत्तर में हेनरी डुरंड ने रेलवे के लिए अलग विभाग की बात की। 1902 में लॉर्ड कर्जन के समय में रॉबर्टसन आयोग का गठन किया गया, जिसकी सिफारिश पर आगे चलकर रेलवे बोर्ड की स्थापना की गई। रेलवे बोर्ड की स्थापना भारत में कब हुई? रॉबर्टसन आयोग के गठन के बाद में 1902 ईस्वी में रेलवे बोर्ड की स्थापना की गई। ठीक है, उसके अलावा 1919 में एकवर्थ समिति बनाई गई थी, इसने बजट से रेलवे बजट को अलग किया था, 1924 से 25 में अलग कर दिया था। क्वेश्चन खूब पूछा जाता है। 1990 में एकवर्थ समिति, एकवर्थ समिति ने क्या किया था, सामान्य बजट से रेलवे बजट को अलग कर दिया था, जो अब जो है हमारा अलग ही आ रहा है। आप देख रहे हैं रेल बजट जो हमारा अलग आ रहा है, आज भी आ रहा है। तो 1924-25 में पहली बार जो है रेल बजट को अलग किया गया था। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करें एकवर्थ समिति की, तो एकवर्थ समिति में छः अंग्रेज थे, तीन भारतीय थे। तीन भारतीय कौन कौन से थे? पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास, राजेंद्र नाथ मुखर्जी और वी एस श्रीनिवास शास्त्री। ये हमारे तीन लोग थे जो भारतीय थे। एकवर्थ समिति में छः अंग्रेज रखे गए थे। रेलवे गेज के भी प्रकार की अगर बात करें तो ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज जो है, इसमें तीन प्रकार के गेज होते हैं। गेज होते क्या हैं? रेल के दो पटरियों के बीच की दूरी को हम क्या कहते हैं? गेज कहते हैं। तो ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज, तीन प्रकार के गेज होते हैं। ब्रॉड गेज की अगर बात करें तो इसकी लंबाई 1.6 मीटर होती है। भारत में पटरियों की कुल लंबाई कितनी है ब्रॉड गेज टाइप की, आप देख लीजिए, six eight four one zero one, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख एक हज़ार चार सौ छियासी, समझे, एक लाख एक हज़ार चार सौ छियासी किलोमीटर हमारे क्या है broad gauge. One point six metre जो है इनके बीच में लंबाई होती है दोनों पटरियों के। भारत में ऐसी पटरियों की कुल लंबाई एक लाख है करीब, ठीक है। इसके अलावा मीटर गेज की बात करें तो इन पटरियों के बीच की लंबाई एक मीटर होती है और ऐसी हमारे यहाँ कितनी पटरियाँ हैं, नौ हज़ार दो सौ नब्बे किलोमीटर हैं। नैरो गेज की अगर बात करें तो हमारा जो है जीरो पॉइंट सात छः दो मीटर होता है और ऐसी पटरी कुल लंबाई हमारे क्या है अट्ठाईस सौ इकतालीस किलोमीटर है। अगर आप देखते होंगे तो छोटी लाइन बड़ी लाइन आप लोग सुने होंगे ना, उसी की बात हो रही है, उन्हीं को नाम दिए गए हैं ऐसे ऐसे ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज होते हैं, ठीक है। ब्रॉड गेज के बीच में 1.6 मीटर होती है और मीटर गेज के बीच में 1 मीटर होती है और नैरो गेज के बीच में हमारे जो zero point seven six two metre होती है या फिर zero point six nine zero metre होती है, ठीक है। ये हमारा जो है कॉन्सेप्ट है किसका, गेज का, ठीक है। भारत में अगर रेलवे जोन की बात करें तो मुख्यालय हमारा कहाँ है, अट्ठारह जोनों में बांटा है रेलवे जोन, ठीक है, जिसमें छः सोलह पीछे हैं, ठीक है। आगे सत्रहवां जोन हमारा जो है मेट्रो जोन है जिसका मुख्यालय कलकत्ता में है, ठीक। अठारह जोन है जिसमें सोलह पीछे हैं, सत्रहवां जोन हमारा क्या है, मेट्रो वाला है जिसका मुख्यालय कलकत्ता में है। पूर्वोत्तर सीमांत जोन जिसका मुख्यालय गुवाहाटी में है, असम में, ठीक है। अठारह हो गए। इसके अलावा फरवरी 2019 में दक्षिण तटीय जोन प्रस्तावित है जो कि अठारहवां जोन होगा जिसका मुख्यालय विशाखापट्टनम होगा। आप देखो ये बना है कि नहीं, हमें ध्यान भी नहीं है, करंट अफेयर हमने देखा भी नहीं इसका, ठीक है। अपडेट कर लेना अपने हिसाब से, ठीक है। अगर बात करेंगे कुछ मुख्य जो हमारे हैं इनके बारे में तो आप देखेंगे, चित्र को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि आपको ये साफ दिख सके। अभी आपको पूरा दिख रहा है, ठीक है। तो अगर इसकी बात करें हम तो आपको दिख रहा होगा कि ये हमारा जो है सबसे उत्तरी रेलवे जो हमारा है, इसका मुख्यालय कहाँ है, दिल्ली में है। उत्तर पश्चिमी का जयपुर में है। उत्तर पश्चिमी रेलवे का हमारा, पश्चिमी रेलवे का हमारा मुंबई में है चर्च गेट। दक्षिणी पश्चिमी का हुगली में, दक्षिण रेलवे का चेन्नई में, ठीक है। दक्षिण पूर्वी का भुवनेश्वर में, पूर्वी तटीय रेलवे का भुवनेश्वर में, ठीक है, इसके अलावा अगर बात करेंगे हम दक्षिण पूर्वी का भी भुवनेश्वर में है और, और हमारा पूर्वी का कहाँ है? कोलकाता में है। पूर्वी का हमारा कहाँ है? कोलकाता में है। ठीक है, उत्तर पूर्वी का गोरखपुर में है। अगर क्रम से आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्षेत्र हैं सब हमने ले लिए हैं। अगर आप देखेंगे, अगर ये आप बनाते हैं ऊपर तो सबसे ऊपर दिल्ली आपको दिखेगा। ठीक है, इधर आपको क्या दिखेगा? मुंबई दिखेगा, इधर कलकत्ता दिखेगा, यहाँ आपको चेन्नई दिखेगा। सारे इंपॉर्टेंट शहर हम ले रहे हैं। उसके अलावा इधर अगर उत्तर पश्चिम में देखेंगे तो जयपुर इंपॉर्टेंट है, इधर हमारा उत्तर पूर्व में गोरखपुर इंपॉर्टेंट है, मिडिल में पड़ता है रेलवेज में गोरखपुर हमारा बहुत बड़ा है। इसके अलावा इधर हम बात करेंगे तो हुगली हमारा पड़ेगा। इसके अलावा इधर हम बात करेंगे तो हमारा क्या पड़ेगा? भुवनेश्वर ही हमारा जो है इधर भी पड़ेगा। ठीक है, तो ये हमारे इतने पड़ते हैं। ठीक, तो और ये सारे हमारे मिलते कहाँ पर? इनका सेंट्रल जो मध्य रेलवे विभाग है हमारा कहाँ है? मुंबई सेंट्रल में है। हमारा मुंबई चर्च गेट है, ये हमारा सेंट्रल है। ठीक है, इनके मिडिल की अगर बात करेंगे तो पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे बिलालपुर, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे सिकंदराबाद, ये सब हमारे हैं। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसे लर्न कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको याद करना है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इससे नहीं आते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर आगे हम बढ़ें, थोड़ा सा आपका पोर्शन जो बचा हुआ है उसको ख़त्म करें तो विद्युत इंजन की अगर बात करें तो हमारे कुछ महत्वपूर्ण संस्थानों की बात करें तो विद्युत इंजन के बारे में हमारा चितरंजन दास लोकोमोटिव वर्कर्स हमारा वेस्ट बंगाल में है, ये हमारा विद्युत इंजन बनाता है। चितरंजन दास जो हमारे बहुत अच्छे जो है स्वतंत्रता सेनानी थे, उनके नाम पर जो है हमारा सी आर दास, जिनको सी आर दास के नाम से आप सब जानते होंगे, तो उनके नाम पर जो हमारा ये लोकोमोटिव वर्कर्स बनाया गया वेस्ट बंगाल में हमारा है, तो ये हमारा विद्युत इंजन बनाता है। डीजल इंजन की अगर बात करें तो मड़ुआ डी वाराणसी में, वो सॉरी बाराबसी में है हमारा ये, बाराबसी में। तो डीजल लोकोमोटिव वर्कर्स के लिए हमारा ये है Maduadih. Railway coach factory की अगर बात करेंगे तो पेरम्बदूर चेन्नई में है हमारा। इंटीग्रल रेलवे कोच फैक्ट्री हमारा सवारी यात्रा कोच ही हमारा बनाता है। ठीक है, पेरम्बदूर में सवारी यात्रा कोच। लुधियाना पंजाब में हमारा रेल कोच फैक्ट्री है। रायबरेली यूपी में हमारी रेल कोच फैक्ट्री है। तीनों आपकी याद करने की जरूरत है। रेल कोच फैक्ट्री कहाँ कहाँ इंपॉर्टेंट है? पेरम्बदूर चेन्नई, लुधियाना पंजाब और रायबरेली यूपी खूब मिलाने को देता है, तो आप इन सब चीज़ों को बहुत ध्यान से याद देखिएगा। ठीक है, बिहार में अगर बात करेंगे तो छपरा में हमारा पहिया निर्माण, मडौरा में हमारा और मधेपुरा में हमारा रेल इंजन का निर्माण होता है। ठीक है, रेलवेज स्टाफ कॉलेज की अगर बात करें तो बड़ौदा गुजरात में हमारा रेलवेज स्टाफ कॉलेज है। ठीक है, कोंकण रेलवे की अगर बात करें तो प्रारंभ में महाराष्ट्र के रोहा से कर्नाटक के मंगलौर तक 1990 में कब? 1990 से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक कार्य चला। लाभान्वित राज्य के रूप में महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा, केरला इसमें आए। यानी पूरा ये जो है हमारा पश्चिम जो है तट पूरा इन्होंने कवर कर लिया। इसके तहत जो है इस रेलवे ने 146 नदियाँ, 2000 पुल और सड़सठ सुरंगें बने हैं। और इसे हम कहाँ कहाँ से चलते हैं? रोहा से लेकर कहाँ तक? मंगलौर तक, कर्नाटक में। महाराष्ट्र से कर्नाटक को कहाँ से? रोहा से, रत्नागिरी से, मझगांव से, कारवार से, उड़िया से हमारा कहाँ जाता है? मंगलौर तक। कारूबुड़े, नाथुवाड़ी, बार बड़ीडे और पिक, ये हमारे क्या पड़ कर पड़ते हैं? सुरंगें पड़ती हैं हमारी। कारूबड़े जो है हमारी छः दशमलव पाँच किलोमीटर, भारत की दूसरी सबसे लंबी सुरंग है। पहली हमारी पीर पंजाल में है ग्यारह किलोमीटर लंबी, और दूसरी हमारी कौन सी है? कारबुड़े सुरंग जो हमारी है सिक्स पॉइंट फाइव किलोमीटर जो हमारी है, ये हमारी किस आ, उसमें पड़ती है? कोंकण रेल में पड़ती है, जो महाराष्ट्र के रोहा से लेकर कर्नाटक के मंगलौर तक फैला हुआ है। इस प्रोजेक्ट में कुल हमारे पैंतीस सौ करोड़ रुपए का खर्च आया था, ठीक है। आठ साल का ये हमारा नाइनटीन नाइन्टी से लेकर नाइनटीन नाइन्टी एट तक ये चला था। इसके अलावा मेट्रो की अब बात कर लें तो पहली बार मेट्रो का कोलकाता में जो है 1972 में चलाई गई थी, दमदम से लेकर तालीबाग तक। पहली मेट्रो कहाँ से? दमदम से लेकर तालीबाग तक, ठीक है। दम तो बहुत था तो ताली बजाओ फिर मेट्रो के लिए। 1975 में ये चली और 1984 में व्यावसायिक रूप से ये प्रारंभ हो गई, ठीक है, व्यावसायिक रूप से ये प्रारंभ हो गई। इसके अलावा अगर बात करेंगे 25 दिसंबर 2002 में नई दिल्ली में शाहदरा से लेकर तीस हजारी के बीच में चलाई गई। बंगलुरु में चलने वाली मेट्रो को नम्मा मेट्रो कहा गया, यूपी में मेट्रो लखनऊ में चलाई गई है, ठीक है। इसके अलावा कानपुर वगैरह में प्रस्तावित है, अभी कार्य चल रहा है, जब चल जाएगी बन जाएगी तब आपको पता चलेगा। यूनेस्को में विश्व धरोहर की अगर बात कर लें तो हमने जो है चार रेलवे को विश्व धरोहर में हमने शामिल किया है। एक तो कालका शिमला रेलवे जो हमारा टॉय ट्रेन है हमारी, ठीक है। इसके अलावा हम छत्रपति शिवाजी टर्मिनल 2004 में, नीलगिरी ब्लू माउंटेन रेलवे 2005 में, न्यू जलपाईगुड़ी दार्जिलिंग हिमालय रेलवे ये भी हमारी टॉय ट्रेन है और ये हमारी 2008 में। तो इन सबको हम क्या करते हैं, यूनेस्को की विश्व धरोहर में हमने शामिल किया है। इन सब का नाम आप स्क्रीनशॉट लेके याद कर सकते हैं। इसके अलावा पर्यटन ट्रेन की बात करें अगर हम तो महाराजा एक्सप्रेस है, रॉयल्स राज, राजस्थान रॉयल्स है और पैलेस ऑफ व्हील्स हैं हमारे पर्यटक ट्रेन हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें विशेषताओं की तो भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन विवेक एक्सप्रेस है, जो असम के डिब्रूगढ़ से तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक चलती है और कितनी दूरी तय करती है? चार हज़ार दो सौ छियासी किलोमीटर तय करती है, ठीक है। कहाँ से चलती है? असम के डिब्रूगढ़ से चलती है और तमिलनाडु के कहाँ तक जाती है? कन्याकुमारी तक जाती है, चार हज़ार दो सौ छियासी किलोमीटर दूरी तय करती है। भारत की तीव्र गति से चलने वाली ट्रेन गतिमान एक्सप्रेस है। यह ट्रेन दिल्ली आगरा के बीच में शुक्रवार को छोड़कर शेष दिन चलती है। सबसे तेज़ी से कौन सी चलती है? आ, हमारी ये अब तो खैर ये का इसकी बात करें तीव्र गति की, अब ये बदल गई है, अब हमारी जो है तेजस आ गई थी तो वो हमारी हो गई होगी दिल्ली आगरा वाली गतिमान एक्सप्रेस।
ठीक है, भारत की पहली बुलेट ट्रेन जो है बम्बई से अहमदाबाद के मध्य में प्रस्तावित है। यह ट्रेन जापान के सहयोग से 2023-24 तक चलने की संभावना है, संभावना अभी भी है। इसकी लंबाई 526 किलोमीटर होगी जब होगी। भारत की पहली मोनोरेल 2014 में मुंबई में चली थी। भारत की पहली सीएनजी ट्रेन जो हमारी है रेवाड़ी से अलवर मार्ग पर चलाई गई है। ध्यान रखने लायक चीज़ है, सीएनजी ट्रेन हमारी पहली चलाई गई थी रेवाड़ी से अलवर मार्ग पर, ठीक है, चलाई गई। भारत की पहली पीपीपी मॉडल पर यानी प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप पर, यानी निजी और जो है सरकारी जो दोनों मिल के जो है बनाए हों, गुजरात से टूना बंदरगाह पर से जो है टोकरा तक ये चलाई गई थी चौदह किलोमीटर तक, ठीक है, पहली हमारी थी। भारत की सबसे लंबी ट्रेन प्रयागराज एक्सप्रेस है। भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म गोरखपुर है, तेरह सौ अस्सी मीटर का ये प्लेटफॉर्म है, ठीक है। भारत का सबसे लंबा इंजन हमारा जो है फेरी क्वीन है, अठारह सौ पचपन मीटर का है ये, जो भारत से चलता था। यह इंजन 1997 में दिल्ली अलवर के बीच में महत्वपूर्ण पर्यटन क्षेत्र विरासत स्थलों को देखने के लिए चलाया गया था, ठीक है। तो हमारा यहाँ तक जो है आपका ट्रेन समाप्त हो गई है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगला वीडियो जो आपका बनेगा वो फिजिकल जियोग्राफी से बनेगा। अभी तक आप जितना रटे हैं अब आपको आगे से रटना नहीं पड़ेगा, आगे से आपका सब दिमाग लगाना है, समझना है, ठीक है। इसमें थोड़ा सा जो भी पॉइंट्स आपको इंपॉर्टेंट लगते हैं उनको आप देख लीजिए, जो हमने इंपॉर्टेंट बनाया है उनको देख लीजिए। रेलवे से जितने क्वेश्चन या फिर परिवहन से जितने क्वेश्चन आपके आएंगे सारे सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। धन्यवाद।